आज मैं आपको डाबा कड़ाई गोश बनाने की तर्कीव बताऊंगी जिसके लिए मैंने गोश लिया डेड़ किलो ये कीमा लिया मैंने आदा किलो है इन्हीं बोटियों का मैंने खुद कीमा बनाया एक छोटी चमिज मैंने लिया जीरा एक छोटी चमिज सुका धनिया एक छोटी चमिज मेरच दो छोटी चमिज नमक ये चार पांच हरी मिर्चे एक चमिज हल्दी और एक बड़ा खाने का चमिज मैंने लिया कड़ाई मिसाला छे मेने मोटी हरी मिर्चे लिये जो कुड़ाई कोच में डालते हैं एक बड़ा खाने का चमच लसन एक बड़ा खाने का चमच अद्रग्ट तो माटर और ये तीन प्याज जो मनें काट के रखें अधर बढ़े बड़े साइज करें दो बड़े चमच देह और बाकी मुझे औ अमनने ब्लेक्थ ले अदो ट लिया उसको छोटा छोटा काट के उसका घर में छोटा चोटा अइस काटना और उसको छोटा-छोटा किमा बनानाike ऐसे करके मैंने सारा कीमा बनाया यह मैंने कुकर लिया है इसमें गोश्ट डालना है गोश्ट की बोटियां थोड़ी बड़ी बड़ी होनी चाहिए ऐसे यह डेड़ किलो गोश्ट है और आदा किलो कीमा तक्रीबन दो किलो गोश्ट यह आदा कब में इसमें पानी डाल और यह दो चमज मैंने नमक लिया था एक चमज मैं गोश्ट में डाल दूंगी अब इसको प्रेशर देखे थोड़ा थोड़ा गिला लेना है गोश्ट को इसमेने चार बड़े खाने की चमज ओले डाले और प्यास इसको पांच मिनट में मुझे पकाते वे हलका हलका गोल्डन ब्राउन हो रहा है अम इसमें डालूंगी लसन लसन मैंने डाल दिया अब यह अद्रक डाल दिया अब इसको में एक दो मिनट के लिए थोड़ा और ब्राउन करूंगी ताकि यह गोल्डन ब्राउन हो जाए अब यह गोल्डन ब्राउन हो गया इसको इतना ही ब्राउन करना इससे ज्यादा नहीं करना अब मैं टमाटर डालने लगी हूं अब इससे जो नमस मेरे चो शुका धन्यों और दी रहा है यह डाल देना अब मैंने नमम्मीर डाल के इसको दो मिनट भून है यह थोड़ा सा पानी डालना है यह आदा कप आदे कप से थोड़ा सा ज्यादा डाले अब चुले की आंच हल्की करके इसको दो चार मिनट के लिए धिकन देके में रखूंगी ताके टमाटर अस्याद गर्जें मसाले को तीन-चार मिनट मैंने भूल लिया है अब मैं यह दालूंगी कीमा यह थोड़ा टाइम लेगा गल्ले में अब मैं इसको दो-चार मिनट के लिए भून के फिर थोड़ा सा पानी डाल दूंगी गोश्तों मैंने तीन-चार मिनट के लिए रख रहे है इसको प्रेशर आ गया मगर अभी यह गला नहीं है अब इसको थोड़ा सा और गलाऊंगे तीन-चार मिनट के लिए प्रेशर में इसको मैंने पांच मिनट के लिए बुन है इसका प्याज अभी थोड़ा था नजर आ रहा है प्याज अची तरह गला नहीं अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी अधा कब डाला है और इ कीमा अच्छी तरह भुन गया है इसमें तेल भी छोड़ दिया अब मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्चे अब ये गोश्टों मैंने तार दिया तीन-चार मिनट मैंने और पकाया है ये बहुत जाब़ा नहीं कजाना ऐसे थोड़ा कच्चा-कच्चा रखना है क्योंके इसने कीमे में भी भुनने हैं अब इसको कीमे में डालके हम गोश्ट डाल दिये इसको मैं 5-6 मिनट के लिए भुनूंगी है और यह जो यखनी बची यह जो पड़ाई मसाला है और इसको अच्छी तरह मिक्स कर दो देए आपके अपनी मर्जी से डाले अगर आपने जद्धा डालना है आप यह जो देए रखा था मसाला डालके यह भी मैं डाल दूंगी और इसको अच्छी तरह पूनने है अभी अब मुझे इसको तीन-चार मिनिट हो गया भूमते वे यह साथ लगने लग गया मैं हल्की हल्की यखनी डालके इसको थोड़ा सा और भूनना भी यह फिर मैं थोड़ी ती यखनी डालके इसको प्रेखनोंगी अब गोश भून गया इसको 10 मिनट मैंने भूना एच्छी तरह इसने तेल भी छोड़ दिया इसकी बड़ी अच्छी खिश्बू भी आ रही है अब मैं इसमें डालूगी मोटी मिर्चे इनको ऐसे कट लगा के यह मैंने सारी हरी मिर्चे डाल दी है इनकी बड़ी अच्छी खिश्बू आती है हरी मिर्चों की अब इसको दो मिनट और बूनके पर मैं इसमें पानी डालूँगी अब यह अच्छी तरह बून गया है यह भी गोश्बूरी तरह गला नहीं इसलिए मैं इसमें पानी डालूँगी एक गलास में पानी डाला है और मैं इसको हलकी आज पे पुकाऊंगी ताकि गोश्ब अच्छी तरह गलदे अब मैं इसको ड़कन दे कर दो हलकी आज पे 10 मिनट के लिए रख़ूंगी पड़ाई गोश्ूश्ब तयार रहे इसका तिमा प्यारा पश्बूर आए और गोश्ब अच्छी तरह गाल दिय अब मैंने इसमें हरा धनिया डाल के तड़ा मिक्स कर दिया है अब यह बिल्कुल त्यार है अब मैं इससे डिशाउट करूंगी अब मैं डालूंगी इसके ओपर अधर हरी मिर्चे लंड अपाकड़ाई को बिल्कुल त्यार है यह बहुत ही मज़ेदार बनता है आप भी जरूर ट्राई करें मुझे अमीद है कि आपको मेरी वीडियो पुसंद आएगी मेरी वीडियो को शेर करें सिस्क्राइब करें शुक्रिया